वो आलोचना सुनना पसंद नहीं करते हैं तो आप बताएं कि जो यूपी कानपूर के अंदर आठ आद्मियों ने कल आत्म हत्या भी किया है आर्थिक तंगी की वो यसे ऐसा हमने समचारों के माध्यम से सुना है तो क्या यूपी में रामराज अस्थापना है आप जड़ा खुद सोचिए जदी भारत के अंदर लोग पैदल चलके भूख प्यास से मर रहे हैं तो कैसा सासन चल रहा है आज देश के हालात क्या है भरष्टाचारियों को जिनोंने बैंक के के अंदर डाका डाल के विदेश में चले गए और उसको बीजा भारत सरकार मोधी सरकार ने दिया सरसथ हजार करोड रुपया उनको माफ कर दिया गया यानि भरष्टाचारियों को लौन ही माफ कर दिया गया तो क्या ये भरष्टाचार को बढ़ावा देने वाली भारतिये जनता पार्टी की सरकार नहीं है आप जड़ा खुद सोचिए और उससे भी बड़ी बात कि नावालिक बचीयों का रेप बिहार में भी मुझपरपूर में पिछले साल बिहार में 34 बचीयों का रेप हुआ था उसके अंदर भी कई बचीयां गरभ बती हुई थी मध्वनी में हमारे जिले के अंदर तीन बचीयों हुई दो को लास को पता ही नहीं चला गैब हो गया भागलपूर में कानपूर में लखनओ में यानि हिंदुस्तान के तमाम बाली का ग्रह में बचियां गैब हो जाती हैं उनका रेफ हो जाता है गरब बती हो जाती है और बात करते हैं कि रामराज है ये कंस राज है ये सरकारे कंस की हैं भले भगवा बस्तर पहनने से कोई सन्य यासी नहीं हो जाता है तब तो रावन ने भी सीता को हरन करने के लिए भगवा बस्तर पहन के ही सीता का हरन किया था सादू का भेश बनाके तो योगी आधितनात की सरकार यूपी के अंदर एक भगवा बस्तर पहन के और सनातन धर्म को कलंकित करने का काम कर रही है ये सरकार क्या निस्पक्ष जाँच कराने का साहस क्या दम है योगी सरकार में जदी योगी सरकार का इसके अंदर कोई योगदान नहीं है तो मैं योगी सरकार को खुली चुनोती दे रहा हूँ कि क्या आपके अंदर दम है किस-किस नेताओं का आखिर वो जो बाली का ग्रह का जो सुप्रीटेंडन उसका जो भी है जो एंगियों चलाता है संस्था उसकी गिरबदारी हो और वो उसके द्वारा सार्वजनिक मीडिया के अंदर बयान हो कि किसको वो लड़कियां सफलाई करता था ये खुलासा होना चाहिए यदि रामराज की आप बात कर रहे हैं नहीं तो सुईकार करिए के कंसराज रावनराज चल रहा है यूपी के अंदर दलितों के उपर अत्याचार हो रहा है गरीब मजदूरों के उपर अत्याचार हो रहा है अल्बसंख्यक समाज के उपर अत्याचार हो रहा है और योगी सरकार बैट के तमासा देख रही है क्या इसी लिए योगी जी को जनता ने 325 सीट यूपी के अंदर दिया था क्या इसी काम के लिए या तो कह दो कि हम जो बोलते हों वो कभी निभाते ही नहीं जैसे मोदी आपका गुरू सारे भगतों का गुरू नरेंद मोदी जूट का पुलिंदा नरेंद मोदी जुमले बाज परधान मंत्री कहे कि क्या चल रहा इस देश के अंदर मैंने कल बहुत सारी वीडियो मोदी जी के और उनके नेताओं का मैंने अपने गुरूप में सामिल किया अंदभगतों को दिखाने के लिए कि अंदभगतों देखो ये मैंने नहीं कहा था ये आपके गुरू आपके पिता स्री स्री नरेंद मोदी ने कहा था जिसको आप अपना बाप मानते हो लबज टेड़े हैं क्या करूँ आपके लेंगबे जैसे हैं क्योंकि मोदी जी योगी जी की कोई आलोच ना करे तो ये अंदभक्त मा बहन से सीधा संबोधित करते हैं क्योंकि ये तो मा बहन इनके घर में है ही नहीं ये किसी गटर नाली के कीडे हैं जैसे कोई उठलू, उठाई गीरा रोड पे चारावारा नहीं होते हैं और वो मा बहन करने में लगे हुए रहते हैं तो योगी सरकार में और मोदी सरकार के जो आज के अंदभक्त अकल से पैदल और दिमाग में गोबर वो गाली गलोची करते हैं मैं उनको कहता हूँ अंदभक्त जिनके पास अच्छे बुरे की ग्यान नहीं होता है वो सुनना नहीं चाहते सही बात, सही बात की जनकारी लेना नहीं चाहते, सही बात जनकारी देना नहीं चाहते, आका जूट बोलता है, उस जूट को समर्थन ये अंदभक्त करते हैं, इसलिए मैं कहता हूँ, के भला हो, बुरा हो, माबाप की आलोचना कोई बालवच्चा न नहीं चाहते इसी लिए इनको मैं कहता हूँ अंद्भक्त और दुनिया कहती है मैं क्या कहूंगा आज दम है तो क्यूं नहीं जितनी गोदी मीडिया है कानपूर का हादसा जो बचियों के साथ बलतकार हुआ है क्यूं नहीं दिखा रही है जदि इतनी ही देश भक्ती का ये न्यू चैनल वाले पाट पढ़ाते हैं तो फेर जनता को सचाई क्यूं नहीं बताते हैं अरे लाख बुराई थी कॉंग्रेस में लेकिन वो भरष्टाचारी नेताओं को जेल भिजवाने का भी काम करती थी बोले योगी आदितनात बोले नरेन मोदी कितने भरष्टाचार वालची को अरे आपने तो जो फुलमामा हमला कराया देविंदर सिंग उसको भी आसानी से बेल होने दिया उन्नाव कांड का सिंगर जी उसकी भी बेल कराने का आपने काम किया तो भारतिय जंतापाटी की सरकार में जितने भी भरष्टाचारी नेता हैं उसको जितने भी आतंकबादी संगठन के संरक्षक हैं उनको बेल किराने का काम भारतिय जंतापाटी नहीं तो ठेका लिया हुआ है वो इसलिए ठीका लिया हुआ है कि हिंदुस्तान में अभी तक जितने बंबलाष्ट हुए हैं उससे फैदा किसको पहुचता है भारतिय जंतापाटी को पहुचता है हिंदुस्तान में हिंदू मुसल्मान के दंगे जितने भी होते हैं उससे फायदा किसको पहुंचता है भारतिये जनता पाटी को पहुंचता है महजित में और मंदिर के अंदर मास फेकता है कोई तो उसका फायदा किसको पहुंचता है उसका फायदा भारतिये जनता पाटी को पहुंचता है हिंदुस्तान पाकिस्तान के बडर पे सैना मरती है तो उसका लाब कौन लेता है उसका लाब भारतिये जनता पाटी लेती है फुलबामा हमला हुआ सहीदों के उपर राजनिति किस ने किया उसका राजनिति किया भारतिये जनता पाटी की सरकार स्री नरेन मोदी ने और अब 1962 के बाद माप करियेगा मैंने भी एक जूट बोला था अंधभक्त मुझे गाली देने लगे थे 1962 में जवहाला लहरू थे परधान मंत्री मैंने थोड़ा सा जूट बोला था जरा क्या टिपणी आती है क्योंकि जब आपके आका सो के सो परसेंट ही जूट बोलते है तो कैसे एक स्वागत करते हो तो इसका मतलब विपक्षी नेता को बदनाम करने का विपक्षी पाटी को बदनाम करने का ये ठेका ले रखा है अंधभक्तों ने अब ये सोचो कि 1962 के बाद चाइना ने कभी भारत को आँख दिखाने का काम नहीं किया लेकिन भारतिये जनता और 1962 में चाइना ने हमला किया था उसका हमले का जबाब हमले से दिया गया था जवाहलाल नहरू की सरकार ने जब हमारे पास कोई हतियार कोई साधन नहीं थे तब भी हमने मुकाबला किया था और चीन के छक्के छुड़ा दिये थे लेकिन आज 20 जवान हमारे सहीद कर दिये गए चाइना के तरब से लेकिन ये नपुनसक सरकार नरेंद मोदी की सरकार ने खामूसी से उससे लौन लिया है बकाइदा लौन अब सुनो अंधो भगतो तुम्हारे आका ने अभी चाइना से लौन लिया है इतनी मजगूत तुम्हारी सरकार है घुठने टेक दिये हैं चाइना के आगे में मोदी सरकार ने चंद सिक्के फैके और 20 हमारे जवान का भाव लगा दिया देश की जनता माफ नहीं करेगी मोदी सरकार को इस बात को समझो मोदी सरकार में जदी दम होता तो आज कौन सी चीज नहीं हमारे पास कौन सा भीमान नहीं है कौन सा परमानू नहीं है हो जाता एक मारी क्योंकि 20 जवान हमारे सहीद की है ये कलेजा भारतिये जनता पाटी के पास नहीं है क्योंकि ये हिंदू मुसल्मान की बीमारी ही फैलाना जानते है ये देश की सीमा की रक्षा करना नहीं जानते ये तो नरेंद मोदी ने खुद अपने भासन में कहा था कॉंग्रेस के सासनकाल में कमी बाॉडर पे नहीं होती है कमी दिल्ली में बैठे हुए नेताओं में होती है ये बात स्वैम कभी जिंदगी में एक बारी सच बोला है इस भी हमारे नागरीकों को मार देता है और ये नपुनसक सरकार एक लबज नहीं बोलती है चुनाओं पर्चार में लगी हुई है चुनाओं के लिए धाने कठा कर रही है आखिर सोच ये 270% कभी सुना है दुनिया में किसी मुल्क में दुनिया के किसी भी मुल्क में 270% टेक्स लादा जाता हो डीजल पेट्रोल पे ये वही सरकार है मैंने रात में वीडियो आप लोग को भेजा है अपने गुरूप में के सुनो मोधी भगतो क्या कहा था आपके आका ने 270% जो टेक्स असूली हो रहा है प्राइबेट कंपनियों का जेब भरा जा रहा है ये खाजाना किसका भरा जा रहा है सुजबैंक के सुजबैंक के अंदर ये पैसा जमा हो रहा है सारा डीजल पेट्रोल का प्रॉफिट ताकि दबा के चंदा ये कंपनी वाले भारतिये जनता पार्टी को फंडिंग करें और भारतिये जनता पार्टी MLA खरीदने में ब्यस्त रहे सरकार गिराने में ब्यस्त रहे इसी के लिए क्या हमने भारतिय जनता पाटी को देश की जनता ने चुना आप खुद फैसला करें क्या धनेश्वर महतो स्वही कह रहा है या गल्द कह रहा है अगर देश से प्रेम करते हो अंदभक्तो सुन लो अगर देश से प्रेम करते हो तो अंधभक्ती छोड़ दो अंधभक्ती छोड़ दो जदी राट प्रेम है तुम्हारे अंदर जरा भी तो अंधभक्ती मत करो सोचो समझो कि जिसे तुमने चुना है क्या वो देश के लिए काम कर रही है या तुम्हें सिरफ नफरत हिंदू मुसल्मान का डाल के वो देश के खाजाने को खाली करके सिरफ उद्योग पतियों का घर भरने का काम कर रही है और जितना भी देश के अंदर सरकारी संस्थाएं थी सारे उद्योग पतियों को बेचने का काम किया है आपके आका स्रीम नरेंद मोदी ने आप स्विकार करो ये सच्चाई है LIC को कभी सुना था के LIC को भी सरकार गिर्वी रखेगी उसको भी रख दिया है कभी लाल किले को सुना था उसको भी गिर्वी रख दिया है एरपोर्ट को कभी सुना था उसको भी गिर्वी रख दिया है आखिर किस के लिए गिर्वी रख रहे हो भाई रेलवे को सुना था भारस सरकार की रेलवे उसको भी प्राइवेट करन कर दिया गया फिर भी अंधभक्ती नहीं उतर रही है उतारो ये चोला नहीं तो तुम्हारे लिए नहीं तुम्हारे बाल बच्चों के लिए बहुत बुरा दिन आने वाला है बहुत बुरा दिन आएगा आज के लिए मस सोचो कल के लिए अपने भविस के लिए अपने बल्चों के लिए अपने देश के लिए सोचो कम से कम थोड़ी देर के लिए अंध्भत्ती उतार दो और देश के लिए सोचो इतना ही कहूँगा जै हिंद जै भारतिये मित्र पार्टी जै मादुरुगा जै मा जेगदंबे जै माता की सीता राम